दोस्तो personal loan एक ऐसी चीज है जो आज की date में लाखों लोगों की जुरूत है किसी को शादी के लिए पैसा चाहिए तो किसी को घूमने के लिए पैसा चाहिए किसी को urgent health के लिए requirement है पैसे की या फिर किसी के धेरो reasons हो सकते हैं कि किसी को instant पैसे की requirement है अब ऐसे में हम कोई भी दूसरा loan personal loan के अलावा नहीं ले सकते अगर हमारे को instant पैसे की requirement है अब personal loan अगर हमारे को लेना है तो अब हमारे पास दो options आते हैं पहला option यह है कि हम bank से जाकर के personal loan ले ले और दूसरा option आज की date में हमारे पास available है नावी personal loan का अब इस केस में नावी personal loan आपने बहुत बार नाम सुना होगा कि यह instant loan आपको provide कर देते हैं अब असलियत में इनका नावी personal loan नहीं है नावी personal loan इनका नाम इसली हो गया कि इन्होंने इतने personal loan disbarse कर दिया कि इनका नाम नावी personal loan ही हो गया actual में नावी एक company है जो आपको health insurance, home loans, mutual funds और personal loan प्रोवाइड करती है अब इस case में सिरफ ये personal loan नहीं प्रोवाइड करते हैं लेकिन सबसे जादा जो इन्होंने loan dispersed किये हैं वो personal loan है इसलिए लोगों ने इनका नाम ही नावी personal loan सकती है अब इस case में इस वीडियो में हम यही discuss करेंगे कि एक तरफ हमें banks personal loan प्रोवाइड करते हैं और एक तरफ जो ये नावी personal loan है कि हम यहाँ पर यही discuss करेंगे कि अगर आपको personal loan लेना है या फिर ना भी personal loan लेना चाहिए किस जगा कितना advantage है और दोनों ही तरफ कौन कौन से disadvantages है यह सारी चीज़े हम इस वीडियो में discuss करेंगे वेल देखो personal loan अगर आपको bank से लेना यानि एक तरफ अगर हम bank को रखते हैं तो banks आपको जो rate of interest provide करते हैं वो लगभग 12% से start होता है 12% से लेकर के 20% भी मिलता है 25% तक भी चला जाता है यह सब कुछ depend करता है आपके civil score के ओपर और आपकी past की credit history के ओपर चाहे आप bank से personal loan लेलो या फिर चाहे आप ना भी personal loan लेलो bank से अगर आपको personal loan लेना है तो उसके दो तरीके हैं या तो आप online bank की website विजिट करो तब आप apply करो या फिर दूसरा तरीका की आप bank की branch चले जाओ और जाकर के personal loan के लिए apply कर दो नावी personal loan अगर आपको apply करना है तो उसका एक ही तरीका है कि आपको google play store पर जाना है या फिर अगर आप apple user हो तो आपको अपना apple store open करना है और वहां से आपको नावी personal loan की app install करना है अब ये नावी personal loan कैसे apply करना है इस वीडियो के end में step by step भी मैं आपको complete process बताऊंगा कि कैसे आप easily अपने mobile phone से ही नावी personal loan के लिए apply कर सकते हो अब यहाँ पे सबसे पहले हम एक बर इन दोनों का difference समझ लेते हैं कि हमें actually apply करना कहां से चाहिए देखो bank से अगर हम apply करते हैं तो rate of interest लगवग 12% से 25% 30% तक जाते हैं अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि इतना high rate of interest personal loan पर क्यों charge होते है माल लो अगर मुझे home loan चाहिए माल लीजे एक example लेके चलते हैं माल लो मैं state bank of india में personal loan लेने जाता हूँ तो मेरे को वो कहेंगे कि 12%, 15%, 20%, 25% जो भी मेरी credit history है फिर मेरा जो civil score है उसके उपर depend करते हैं वो मुझे rate of interest offer करें कम से कम 10-12% तो आपको personal loan का rate of interest पे करना ही पड़ेगा चाहे आपका कितना भी अच्छा civil score क्यों नहीं यही state bank of india अगर home loan के rate of interest में इसे पूछू तो यह मुझे कहेंगे 6% पे ले लो 7% पे ले लो ऐसा क्यों मलब personal loan के rate of interest इतने high क्यों यह चार्ज कर रहे हैं चाहे ना भी personal loan भी क्यों नहीं चाहे state bank of india यह personal loan के rate of interest इसलिए इतने high charge करते हैं क्योंकि personal loan एक unsecured loan है देखो ध्यान से समझो यहाँ पे जो home loan होता है यह एक secure loan है यानि आपका घर bank के पास गिरवी है जब तक आप bank का पूरा पैसा bank को pay नहीं कर देते हैं मालो आपने home loan लिया 50 लाख रुपे का इस case में आपका घर bank के पास गिरवी है जब तक आप bank का पूरा 50 लाख रुपे पे नहीं कर दोगे लेकिन personal loan एक ऐसी चीज है आपको इतना पैसा दे देते हैं bank के पास कोई भी चीज गिर भी नहीं है हो सकता है आप future में bank के साथ फ्रोड भी कर दो यानि bank का पैसे रिपे भी ना करो bank को आपके उपर कैसे ट्रस्ट होगा इसलिए ये एक unsecured loan है इसलिए personal loan के rate of interest बहुत जादा चार्ज करता है bank अब इस case में आप दोनों का difference समझते हैं देखो bank में कोई भी bank ले लो 10% से नीचे आपको कोई भी bank offer नहीं करेगा in case जब आपका बहुत ही शानदार civil score होगा whereas नावी personal loans ये बोलते हैं कि हमारे personal loan के rate of interest start होते है 9.90% से आप ऐसा मत समझ लेना कि आपको भी 9.90% मिलेगा मुझे भी 9.90% मिलेगा ये बस बोल रहे हैं कि हमारे personal loan start होते है 9.90% से और इनका ये कहना है यानि नावी personal loans का ये कहना है कि दूसरी तरफ bank आपको 12% से start करते है यानि ये मैं compare नहीं कर रहा ये नावी personal loan अपनी website पे compare कर रही है कि हम 9.90% से start करते है personal loan दूसरी तरफ ये कह रहे है कि bank start करता है 12% से यानि ये अपने आपको एक superior दिखा रहे है कि हम सस्ते rate of interest offer कर रहे है ठीक है अब यहाँ पे नावी personal loans के rate of interest actual में जो इनकी website पे लिखे है ठीक है वहाँ लिखा हुआ है कि 9.90% से start जरूर होते है लेकिन ये जा सकते है 36% तरफ ये depend करता है आपके civil score के उपर यानि जब आप इसको apply करोगे तो last में आपको ये दिखाएगा कि आपको जो limit sanction हो रही है वो लगभग जैसे मानलो एक example लेते है मालीजे जब हम apply कर रहे है तो last में ये दिखाएगा कि मैं मालीजे मुझे ये लगभग लगभग मान के चलो कि 5,00,00,00 की limit दे रहा है और मुझे जो ये rate of interest चार्ज कर रहा है मालो 21% चार्ज कर फिर ये last में पूछेगा कि आप इस loan को avail करना चाहते हो अगर आपको लगता है कि 21% पे अगले मालो 5 सालों के लिए मुझे 5,00,00,00 के लोन मिल रहा है तो नीचे अगर मैं avail now के option पे क्लिक करूँगा तो मुझे 5,00,00,00 मेरे bank account में sanction कर देगा अगर मैं नहीं करूँगा मालो मुझे लगते कि personal loan लेते हैं तो एक personal loan के साथ processing fees लगते हैं जिसे हम file charge बहुते हैं banks की अगर मैं बात करूँ तो लगभग 3% का processing fees bank आप से charge करेगा ही करेगा ये bank to bank depend करता है 2% भी charge करता है कोई 3% भी करता है कोई 3.5% भी करता है लगभग इतनी range बैंकों की रहती है दूसरी तरफ अगर मैं नावी personal loan की बात करूँ ये आप से processing fees charge करेंगे 3.99% से लेकर 6% के बीच में ठीक है तो यहाँ पे bank ज़्यादा ठीक है processing fees के अगर हम बात करें और यहाँ पे जो नावी personal loans है ये आप से charge करेंगे 3.99% से लेकर 6% के बीच में अगर हम rate of interest जो हमने पहले compare किया था वो आपके credit score पे ही depend करेगा चाहे आप नावी personal loan से ले लो या फिर आप bank से ले लो यानि आपका क्या credit score है आपकी pass की क्या credit history है उसके ओपर ही depend करेगा चाहे आप bank से ले लो या फिर नावी personal loan ले लो उसके बाद आगे बढ़ते हैं देखो bank का एक नुकसान क्या है कि आज आप bank में apply करोगे मालो आपने online personal loan की request दे दी तो लगभग एक हफता लग जाएगा आपके पास की call आएगा bank employee का या फिर अगर आप online सारे documents भी upload कर देते हो तो उस case में भी आपकी KYC completion आपका ये document कम है यानि एक थोड़ा सा lengthy process हो जाता है यानि कम से कम भी आप ये मान के चलो एक हफते से 10 दिन का time आपको लग जाता है ये मैं आपसे practical बात कर रहा हूँ चाहे bank website पे कुछ भी लिखता हो कि हम कुछ banks ये भी लिखते हैं कि हम एक minute में भी loan disburse करते हैं यानि within one minute हम आपका personal loan disburse कर देंगे लिखने में आप कुछ भी लिखते चले जाओ अब navi personal loans ने भी जो लिखा हुआ है अगर आप लिखने पे जाओगे तो उस case में आपको लएगा कि फिर ठीक है navi personal loan से अच्छा कुछ भी नहीं है देखो उसकी deep study नीचे जो छोटा-छोटा terms and condition लिखा होते है न उसकी study करना ज़रूरी है वो आपको कोई नहीं बताएगा आप कितनी भी videos देख लो जहां पे बस आपको वो लोग दिखाएंगे कि top पर उन्होंने क्या लिखाए देखो अब navi personal loans है उन्हें तो अपने product sell करने है वो तो जो main website है वहाँ पर पता नहीं क्या-क्या लिखेंगे कि हम ये दे दे देंगे ये देंगे लेकिन नीचे जो छोटा-छोटा terms and conditions दिखा है वो जानना जरूरी है देखो अब banks की practical बात करें तो ये लगभग 7 दिन, 8 दिन, 10 दिन का time लगी जाता है लेकिन navi personal loan का एक benefit ये है कि अगर आपका credit score अच्छा है तो जब आप apply करने लगोगे instantly आपका loan disperse हो जाएगा यानि मलब आपको wait भी नहीं करना है आपका सीधा जब आप pen card enter करोगे या आपका credit score fetch करेगा credit score अगर आपका perfect है यानि अगर आपने past में कोई भी loan का default नहीं किया हुआ या फिर past में आपका civil score बहुत अच्छा है आपकी income बहुत अच्छी है तो इस case में आपको wait नहीं करना यानि अगर आप सीधा apply करते हो तो सीधा सीधा जब आप मलब आप जब phone close करोगे तब आपकी account में पैसा आ जाएगा या इतना fast process है यह इसका एक benefit है यहाँ पे बैंक का यह benefit नहीं है क्योंकि bank थोड़ा time लेता है बट यह जो personal loan की app है नावी personal loan इसका यही benefit है कि यह बहुत जल्दी loan disperse कर देता है उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो अगर मालीजे चाहे bank से loan लो चाहे नावी personal loan लो in case अगर आप loan time पे pay नहीं करते यानि मालीजे अगर आप time पर loan नहीं pay कर रहे आपने loan ले लिया इनसे मालीजे आपने नावी personal loan से loan ले लिया और अगर आप loan time पर pay नहीं करते ठीक है तो इस case में दोनों में difference बता रहा हूँ नावी personal loan में जब आप loan के लिए apply करते हो तो ये आपसे आपकी contact information मांगता है यानि जब आप apply करने लगते हो तो पहले page भी आएगा कि allow all your access of contacts तो इस case में जब आप allow करोगे तो आपकी पूरी contact list इनके पास एक बार backup के लिए चली जाएगी in case माल लिजे कोई भी ऐसा कारण आजाता है कि हम loan नहीं भर पारे माल लिजे कोई loan नहीं भर पाते या फिर 2-3 EMIs नहीं भर पारे तो इस case में एक नावी personal loan का नुकसान ये है कि फिर ये आपके context को भी call कर सकते हैं ये बताने के लिए यानि आपकी personal information भी defame हो सकते हैं यानि आपके context को अगर call करके ये का जाए कि ये व्यक्ति पैसा नहीं भर रहा तो इस case में ये मैं थोड़ा सा इसका नुकसान मांगता हूँ लेकिन दूसरी तरफ banks ऐसा नहीं करते banks कभी आपके context को नहीं call करेंगा अगर माल लिजे कोई अच्छा reputed bank है तो वो आपसे ही contact करेगा कि आप EMI क्यों नहीं पे कर रहें यानि वो आपके context को नहीं परिशान करें यानि आपके context को वो ये नहीं बताएगा कि आपने दोतीन EMI पे नहीं की अब इस case में जब हम compare कर रहे हैं एक तरफ bank को और एक तरफ ना भी personal loan को तो bank की personal loan की definition ये है कि हम personal loan सिरफ उनहीं लोगों को देंगे जो कहीं पर job करते हैं यानि personal loan की definition bank ये बोलता है कि personal loan सिरफ और सिरफ salary class लोगों के लिए अगर आप कहीं पर खुद का अपना business कर रहे हो यानि आप self employed हो तो उस case में bank ये बोलता है कि हम आपको business loan देंगे लेकिन दूसी तरफ नावी personal loan में चाहे आप salary class हो चाहे आप self employed हो दोनों ही अपना loan नावी personal loan से avail कर सकते हैं बस आपका credit score अच्छा होना चाहिए यानि आपकी credit history अच्छी होनी चाहिए इन सब के अलावा अगर मान लो कोई भी व्यक्ति एक आदी EMI नहीं time पे भर पाया तो उस case में कितनी penalty लेगे तो यहाँ पे नावी personal loan यह बोलते है कि 10,000 की EMI थी आपने 2000 तो भर दिये अब 8,000 रुपे बच गए यानि 8,000 पे आपने कम भरे इस महीने तो जितनी amount आपने कम भरी उसका 2% as a penalty आप से charge की जाएगी ठीक है तो जितना भी amount आपका overdue है उसका 2% और यह 2% yearly नहीं है यह monthly 2% है यानि महीने के हिसाब से महीने का 2% यानि साल का 24% के हिसाब से नावी personal loan आपके ओपर penalty impose करेगा तो यहाँ पे overall conclusion यह है कि इस case में अगर आप regular यानि regularly अपनी EMI कर सकते हो तो उस case में नावी personal loan आपको instant personal loan देखो personal loan तो यह भी है personal loan नावी personal loan भी है अगर आपको लगते है कि मुझे ठीक है 10 दिन में 12-15 दिन में चलेगा मुझे कोई problem नहीं है अराम से मुझे loan दो ऐसी कोई जल्दबाजी नहीं है easily bank की तरफ आप चूज कर लो कोई दिक्कत नहीं है अगर आपको लगते है instant चाहिए मुझे बस अभी मलब मेरे को urgent ही चाहिए एक दो दिन के अंदर पैसा चाहिए तो इस case में अपना mobile उठाओ नावी personal loan एप को install करो और सीधा सीधा नावी personal loan अवेल कर लो अब ये नावी personal loan कैसे मिलेगा इसका क्या process apply करनेगा अब एक बर हम इसे देख लेते हैं अब नावी personal loan apply करने का link नीचे description box में दिया गया है जैसे ही उस link पर आप click करेंगे कुछ इस प्रकार का interface आप क्या आगे दिखाई देगा अब क्योंकि हमें यहाँ पर personal loan के लिए apply करना है तो सबसे पहले वाले option में यानि जहाँ पर personal loan लिखा हुआ है उसके नीचे आपको apply का option दिखाई देगा उस apply के option पर आपको click करना है उसके बाद यहाँ पर आपको अपना mobile number पूछेगा जैसे सबसे पहले आपको अपना full name एंटर करना है फिर आपको अपनी date of birth एंटर करनी है और add the end आपको अपने pen card का number एंटर करना है यानि जो भी आपका pen card है उसके ओपर जो pen number लिखा हुआ यानि अपना pen number एंटर करने के बाद नीचे आपको next की option पर click करना है फिर next page पर ये आपसे आपकी employment type पूछ रहा है अगर आप salary है तो salary अगर आप self employed है तो self employed उसके बाद नीचे आपको अपनी monthly income add करने की आप महिने में कितना पैसा कमाते हो ये enter करने के बाद नीचे आपको next की option पर click करने फिर next page पर ये आपसे आपकी company का नाम पूछ रहा है यानि अगर आप salary class हो यानि कहीं पर अगर आप job करते हो फिर ये आपसे आपकी company का नाम पूछ है तो जो भी आपकी company का नाम है यानि जहाँ पर भी आप job करते हो अपनी company का नाम यहाँ पर आपको search करना है और company का नाम यहाँ पर आपको enter करना है company का नाम enter करने के बाद नीचे यहाँ पर आपको एक option दिखाई देगा generate EPFO OTP तो यहाँ पर आपको EPFO OTP के सामने जो arrow का निशान दिखाई दे रहा है इस arrow के निशान के उपर आपको click करना है उसके बाद यहाँ पर आपके mobile phone पर दुबारा एक OTP भेजा जाएगा verification के लिए तो यहाँ पर आपको OTP एंटर करना है उसके बाद नीचे आपको verify के option पर click करना है OTP verify होने के बाद next page पर कुछ इस प्रकार का interface दिखाई देगा simply आपको नीचे continue के option पर click करना है कुछ यहाँ पर यह permissions मांगेगा तो आपको allow के option पर click करना है उसके बाद नीचे finally आपको submit application के option पर click करना है थोड़ा सा यह processing time लेगा यानि आपके pen card से यह fetch करेगा कि कितनी limit के लिए आप eligible हो अगर आप limit के लिए eligible यानि अगर आपके ओपर कोई भी past में civil score खराब नहीं है तो कुछ next page पर ऐसा interface आपको दिखाई देगा यानि जितनी भी limit आपको sanction होगी वो complete limit यहाँ पर दिखाई देगा नीचे EMI amount दिखाई देगी उसके बाद आपको नीचे next के option पर click करना होगा next page पर यह आप से request करेगा कि आप अपना अधार card और pen card यहाँ पर upload कर दीजिए उसके बाद नीचे आपको submit application के option पर click करना होगा यानि अधार card और pen card upload करने के बाद नीचे आपको submit application के option पर click करना होगा यानि यहाँ पर यह verify करेगा आपके pen card को दुबारा उसके बाद finally verification होने के बाद जो भी amount sanction होगी वो आपके bank account में transfer कर दी जाएगी दोस्तों उमीद करता हूँ नावी personal loan की सारी जानकारी आपको मिलगी होगी अगर आपको वीडियो जरा सीप informative लगए हो तो वीडियो को like और चैनल को subscribe जरूर करें